Hello and welcome back to the channel तो आज हम कुछ ऐसे specific questions देखने वाले हैं जिसके अंदर हम matrices और determinants को count करते हैं तो counting in the sense आपके पास कुछ data available होता है और आपको यह बताना होता है कि ऐसी कितने matrices exist करती है जो इस condition को satisfy करती हैं तो हम first question से start करेंगे तो आप एक बर pause करके question को खुद से attempt करें और फिर हम उसे try करेंगे और इस तरह कि question में आप matrix assume कर सकते हो variable form में जैसे 2 x 2 की matrix को आप ABCD ले सकते हैं 3 x 3 की matrix को आप ABCD, EF, GHI इस form में ले सकते हैं और उससे कुछ ना कुछ meaningful build कर सकते हैं equations, relations and so on तो first question के अंदर हमारे पास 3 x 3 matrix है A तो आप A matrix को मान सकते हैं ABCD, EF, GHI A transpose जो है जो इसका transpose है इसमें rows जो है वो columns की जगे आ जाएंगे तो ये इस तरह से हमारे पास A transpose बन जाएगा और ये बोल रहे हैं कि ये जो A A transpose का product है इसमें diagonals पर जो elements है इनका sum जो है ये 9 के बराबर है तो diagonal वाले elements कौन से होंगे जब first row, first column से multiply होगा जब second row आपका second column से multiply होगा और जब आपका third row, third column से multiply हो जाएगा तो इसमें diagonal elements में आपके पास क्या आएगा जब ये ABC वादी first row, ABC की first row से multiply होगी तो first row, first column का element A square, B square, C square ये diagonal का पहला element होगा second row, जब second column से multiply होगी तो यहाँ आपके पास D square, E square, F square ऐसा आएगा ये AA transpose वाले diagonal elements के sum वाले काफी questions आचुके हैं advance और means में इसी तरह ये जब GHI third row third column से multiply होगी तो last में G square, H square, I square का sum आएगा अब यहाँ पर आपको diagonal पे जितने भी elements हैं इन सब का sum पूछा है तो ये कुछ इस form में बन जाएगा A square plus B square, C square, D square से लेकर I square तो ये 9 elements है जिनके square का sum आपके पास 9 के बराबर आ रहा है और आपको बनाने के लिए use क्या करना है? 0, 1, 2 या 3 तो अगर आप जैसे cases लेंगे यहाँ पर तो पहला case में क्या हो जाएगा? कि 1, 3 आजाए और बाकी 8 times आपके पास क्या आजाए? 0 तो 3 का square 9 हो जाएगा और 0 का square 8 times 0 आजाएगा तो यहाँ पर अब हमें ये distribute करना है ये से लेकर आई तक 9 अलग-अलग places है हमारे पास तो हम यहाँ उसमें से 8 तो क्या है? तो क्या कर लेंगे? 9 factorial upon 8 factorial क्योंकि ये 8 zeros identical है इसी तरह अगर आप case 2 पर आएगे तो case 2 के अंदर अब आप क्या कर सकते है? जैसे 3 नहीं है, आपके पास 2 है तो आप यहाँ पर जैसे 2 2 use कर सकते है 2 2 और 7 में 1 2 square 4, 2 square 4 और 1 square क्या होता है? 1 और बाकी 6 places पर आपके पास क्या आजाएगा? 0 तो ये हो जाएगा 9 factorial 6 factorial क्योंकि 6 बार 0 आ रहा है और 2 बार 2 आएगा 2 times आ रहा है 2 तो 2 factorial तो ये second case हो गया इसी तरह और case आप क्या बना सकते हो कि 9 elements के square का sum अगर 9 के बराबर आए और element 0, 1, 2, 3 में से ही है एक बार 2 आजाए, 2 square क्या होता है? 4, 5 बार 1 आजाए, 1, 2, 3, 4, 5 5 times आ रहा है तो आप sum 9 हो गया पीछे अभी भी आपके पास क्या होगा? 3 places बचेंगी, वहाँ पर हम क्या कर देंगे? 0 को रख देंगे ऐसा कर सकते हैं हम यहाँ पर इस तरह से तो इनका square का sum 9 आजाएगा तो 9 factorial 0, 3 times आ रहा है और 1, 5 times आ रहा है और last method के अंदर आपके बास क्या होगा? जब 2 भी नहीं है, 3 भी नहीं है तो सारे 1 लेने पड़ेंगे तो 9 places है, सारी 9 places पर 1 ले लेंगे 0, 2, 3 कुछ नहीं 9 factorial by 9 factorial तो यह जो हमारे पास यहाँ 4 cases आएं इन सब cases को add करके value निकाली जा सकती है ठीक है? तो इस तरह से हम questions को cases के थूँ अप्रोच करेंगे matrices count करनी होगी तब बात समझ मारी चला, next question पर आते हैं अपन यह वाला आप try करेंगे और पहले pause करके कुछ से कोशिश करेंगे तो यहाँ पर order 2 दे रखा है integer entries है और A symmetric matrix है तो 2 cross 2 की symmetric matrix है तो इसके अंदर क्या होगा? जिसे इधर A आ रहा है, इधर B आ रहा है तो A और इसका transpose बराबर होते है symmetric में क्या होता है? matrix से बराबर A transpose तो इधर नीचे भी यह कि आपके पास क्या आज आएगा, right में B है तो इधर B और यह fourth element कुछ भी हो सकता इस C, है न? और यहाँ पर बोलाए कि A square के diagonal elements जो है, उनका sum 1 आना चाहिए, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे? इसको multiply करेंगे है न? वापस किससे? A से ही multiply करेंगे, ऐसा कुछ अब multiplication कर देंगे, तो A square प्लस B square आएगा इधर क्या आएगा, आपके पास यहाँ पर multiply करोगे तो AB प्लस BC इधर भी AB प्लस CB आ रहा है और last में B square प्लस C square तो diagonal elements का sum आपके पास हो जाएगा यहाँ, A square प्लस C square प्लस 2 times B square तो बिटा B 1 तो होई नहीं सकता B 1 हो गया या minus 1 होगा, तो B square क्या हो जाएगा? 1 और 2 से multiply होके तो value 1 से बढ़ी होगी, तो B को तो पक्का ही है क्या होना पड़ेगा? 0 A और C, 2 minus 2 यह सब तो देखेंगे नहीं, A और C में क्या option है? कि A plus minus 1 हो तो C 0 हो जाएगा या A 0 हो तो C क्या हो जाए? Plus minus 1, तो 2 choices हमारे पास A के लिए मिल रही है उस वक्त 2 हमें C के लिए मिल रही है और B के लिए हमारे पास कोई choices नहीं है, total हमारे पास 4 cases आजाएंगे आज होप आपको यह बात समझना आई है तो plus 1, 0, 0 minus 1, 0, 0 0, 1, 0 और 0, minus 1, 0 यह 4 cases possible easy है, मुश्किल नहीं है बस cases बनाने की practice दिरे-दिरे आपको करनी पड़ेगी next पर आजाते है तो यहाँ पर आपके पास A matrix दे रखी है और आपसे पूछाए कि A transpose A 3 times I3 I3 यानि identity matrix third order का यानि यह क्या हो जाएगा I3 क्या होता है 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 3 से multiply करेंगे तो क्या आएगा 3, 0, 0, 0, 3, 0, 0, 0, 0, 3 ऐसा कुछ तो अब पहले A transpose लेते है A transpose में क्या कर देंगे यहाँ से अगर हम A transpose बना रहे है तो यह आजाएगा 0, 2Y, 1 2X, Y, minus 1 और 2X, minus Y, 1 यह A transpose है A के साथ multiply होगा तो कुछ इस तरह से दिखेगा हमे तो हम यहाँ A transpose निकाल लिया है अब हमने यहाँ पर क्या कर दिया है यह भी निकाल दिया आप multiply कर लो तो मैं multiplication डिरेक्ट लिख देता हूँ 0, 0, 2X, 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 2X तो यह वाली form कुछ ऐसी आजाएगी 1st element 4X square जैसा फिर आपके पास यहाँ पर कैसा आ जाएगा यह करने के बाद 0 into 2Y, 2X into Y, 2X into minus Y अपने आप 0 इसी तरह 0 into 1, 2X into minus 1, 2X into 1 I hope multiplication आपको आता है तो आप यहाँ पर जब multiplication करोगे तो आपके पास इस तरह से form आती रहेंगी तो आपको यहाँ पर multiply करना है और यह multiplication हम आगे भी करते रहेंगे तो I think यह 6Y square आ रहे है और यह वापस 0 आ जाएगा और यह भी 0 आ जाएगा और इसके case के अंदर यह भी 0 आ जाएगा और यहाँ पर 1 minus 1, 1 कुछ ऐसी form आ रहे है तो आपको यहाँ पर total matrices बतानी थी ऐसी कितनी matrices possible तो यहाँ 4X square अगर calculation से यह तो 3 आ रहे है और Y यहाँ से plus minus 1 by root 2 तो X की भी 2 choices Y की भी 2 choices तो 2 into 2 कितने matrices बन सकते है total 4 matrices एकस के साथ rule 3 by 2 Y के साथ 1 by root 2 X के साथ rule 3 by 2 Y के साथ minus 1 by root 2 X के साथ minus root 3 by 2 Y के साथ 1 by root 2 और दोनों का negative ऐसा तो I hope आपको दीरे दीरे idea लगने लगाए कि हम किस तरह से इनको approach कर सकते है बात समझ मारी है मैं अगला देखते है तो यह try करेंगे B matrix ऐसी कितनी है such that A, B और B यह बराबर हों और B की entries 1, 2, 3, 4, 5 से आएंगे तो B matrix आप माल लो जैसे आपके पास A matrix ऐसी है 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1 B matrix कुछ ऐसा माल लेते है A, B, C, D, E, F, G, H, I तो बोल रहा है यह multiplication करें चाहिए multiplication करेंगे बात क्यानी चाहिए बिल्कुल सेम आनी चाहिए वैसा हमें पता है generally matrix multiplication commutative नहीं होता बट कुछ ऐसी cases, restriction के अंदर यह चीज true होती तो अब आप multiply कर सकते हैं matrix multiplication आता है आप सबीकों तो यह कुछ ऐसा बन जाएगा D, E, F, A, B, C, G, H, I यह LHS आजाएगा RHS अगर आप लेंगे तो आपके पास इसके case में यहाँ पर आजाएगा B, इसके case के अंदर यह द्रंग से लिख देता हूँ B, A, C ऐसा कुछ इधर आपके पास आजाएगा E, D, F और H, G, I अब आप यहाँ बराबर कर देंगे तो यहाँ पर अगर आप बराबर करेंगे तो आपके पास क्या आएगा जैसे आप equate करें तो D बराबर B आ रहा है दोनों जगे से आप देख पा रहे है D, B बराबर D क्योंकि दो matrix बराबर है तो हर position पे जो elements है वो बराबर होने चाहिए क्योंकि हर position पे elements क्या होने चाहिए आपके पास बराबर होने चाहिए इसलिए यहाँ पर first वाले को first से equate कर रहे है second को second से third को third से तो अगर आप ध्यान से देखोगे इसमें तो D और B बराबर आएंगे F और C भी बराबर आएंगे E और A भी बराबर आएंगे और G और H भी बराबर आएंगे I कुछ भी हो सकता है तो I को चूज करने के लिए आपके पस कितने तरीके हैं 5 अब मालो B है तो B को चूज करने के लिए भी 5 तरीक है बर D उसके बराबर होगा तो अलग से मत देखो C के लिए भी 5 तरीक है F बराबर है तो उसका अलग से मत देखो A के भी 5 वेस fix हो जाएंगे, तो ये भी बहुत interesting question था, एक last question देख लेते हम आज का, उसके बाद question मैं आपको on work में देखूँगा तो यहाँ पर आपको number of matrices बतानी है, जिनका determinant 15 के बराबर हो, और ABCD यहाँ से आएंगे, जिए entries दे रखी, तो determinant के आजाएगा, आपके पास निकालोगे तो, pause करके बर try करो है AD minus BC बराबर 15, तो आप खुच सोचना ऐसा क्यों है, खुच से दिमाग लगाएंगे, यह ऐसा तभी possible है, जब यहाँ पर क्योंकि क्या product आ सकता है, 3 का जरी के साथ, plus minus 9, plus minus 3 2 is out of 6, plus minus 3 फिर अगर 2 है खुच के साथ, तो 4, फिर 2, 0, 1, 1 के साथ, 1 बनाएगा, बाकी 0 तो यहाँ एक ही possibility है कि इधर यहाँ, मलब दो ही possibility कि इधर 9, इधर minus 6 हो जाए यह फिर इधर 6 और इधर minus 9 हो जाए, बस, तो जब हम चाते हैं कि AD की value 9 आए और BC की value minus 6 आए तो आप यहाँ पर क्या ले सकते हैं AD selection की 2 choices हैं क्या-क्या 2 choices है आपके पास बताओ कैसे आ सकता है AD 9 के बराबर इधर 3 हो जाए, A और D minus 3 या minus 3, 3, तो यह दो possibilities हैं BC equal to minus 6 की 4 possibilities हैं क्या, 2 minus 3 3 minus 2 minus 2, 3 और minus 3, 2 तो total 2 for the 8 cases तो यही होगा, next case जो है हमारे पास उसमें AD 6 और BC की आ रहा है minus का 9 आ रहा है तो same चीज़ अब हम यहाँ उल्टी कर देंगे यहाँ पर भी उतना ही आ जाएगा तो अब इसके case में यहाँ पर अपन क्या ले लेंगे यहाँ पर जब इसके case में हमें चाहिए कि AD किसके बराबर आ है 6 और BC आना चीज़ तो यहाँ बर BC के लिए 3, minus 3, minus 3 और 3 यह दो ही cases रहेंगे AD के लिए अब बहुत सारे cases आ जाएंगे जैसे 3, 2, 2, 3 है ना, minus 3, minus 2, minus 2, minus 3 तो 4, 2, 3 यहाँ भी क्या रहा है 8 इनको add करके total 16 matrices बनाई जा सकती है तो एक homework question आपके लिए देख लेते हैं यह आप try करना और जो भी answer आता है मुझे comments में बताना तो I hope यह session थोड़ा सा fruitful रहा होगा basic idea यही रहा है कि हम matrix का general representation देखेंगे यह summary है उसकी और जो भी यह condition बोल रमों apply करेंगे कभी counting में PNC लगेगी तो कभी cases बनाने रहेंगे ठीक है बाकी basic matrix multiplication symmetric क्या होता है यह सब आपको आना चाहिए तो अबग का यह question ज़रूर note करके मुझे आप answer बताएं comment section के अंदर और please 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 channel को subscribe करें like करें, share करें, comment करें ताकि channel अच्छे से grow कर सके और हम daily किसी अच्छे interesting topics के लिए मिल सकें जो J-E, mains और advance के अंदर आएंगे तो इसी तरह पढ़ाई करते रहें और जल्दी वापस मिलेंगे तब तक के लिए Thank you